शहादत खान समकालीन प्रतिभाशाली युवा लेखक हैं, जिन्होंने हिंदी कथा जगत में बहुत तेज़ी से उभरते हुए अपनी जगह बना ली है। उनकी शुरुआती कहानियों से ही उनके पाठक वर्ग को उनसे काफ़ी उम्मीदें हो गई हैं। आज प्रस्तुत है उनकी लिखी हुई कहानी कुर्बान, मेरी ज़ुबानी। मैं हूँ सीमा सिंह। उन दिनों मैं चौथी कक्षा में पढ़ता था, जब अम्मी को बकरी पालने का शौक़ पैदा हुआ था। वो ईदगाह के पीछे वाली बस्ती में जाकर एक बकरी देख भी आई थी और फिर मुझसे बार बार उसे देख आने का इसरार करने लगी, ताकि मैं जाकर उसे देख लूँ और उसे ख़रीदने के बारे में अपनी पसंद और नापसंद अम्मी को बता सकूँ। लेकिन स्कूल, ट्यूशन और फिर आलस की वजह से मैं जा नहीं पाया। अम्मी ने भी इस पर कोई एतराज़ नहीं किया और एक दिन वो पड़ोस की एक औरत के साथ जाकर खुद ही सात सौ रुपये में उसे ख़रीद लाई थी। वो हल्के कत्थई रंग की बकरी थी, उसके माथे पर सफ़ेद रंग का एक निशान था, कान छोटे छोटे और नुकीले थे, उसके सींग नहीं थे, इसलिए अम्मी उसे मुंडी बकरी कहती थी। जब वो आई थी तो बहुत दुबली पतली थी, इतनी दुबली कि उसकी पसलियाँ तक गिनी जा सकती थीं। लेकिन अम्मी की देखभाल से वो जल्दी ही गोल मटोल हो गई थी। अम्मी जब उसे घास खाने के लिए बुलाती तो कहती, आजा मुंडी आ, घास खा ले, तो वो भी अम्मी की आवाज़ सुनते ही उनके पास दौड़ जाती। हमारे घर आने के दो महीने बाद ही वो नए दूध हुई थी। तभी अम्मी ने कहा था, अगर हमारी बकरी ने पहला बकरा दिया तो अल्लाह नाम का होगा, यानी आने वाली ईद उल अज़हा अर्थात बकरा ईद पर हम उसकी कुर्बानी करेंगे। और फिर अगले पाँच महीनों तक वो हर नमाज में उस सास की तरह जिसकी बहू पहली बार हामला मतलब गर्भवती हो और वो अल्लाह से दुआ करती हो कि तू उसकी बहू को पहला बेटा ही देना, दुआ करती रही थी, ए अल्लाह तू हमारी बकरी को बकरा दियो, चाहे एक देना लेकिन बकरा ही देना। साथ ही उसके खाने पीने का भी बहुत ख्याल करती थी। वो सुबह ही उसके सामने ताज़ा और हरा घास खाने को रख देती थी, जिसे छोटा भाई घास मंडी से खरीद कर लाया करता था। दोपहर में वो उसके लिए भुस की सानी दिया करती थी और रात को मौसमी का गुद्दा खाने को देती थी, जिसे वो मोहल्ले के उन बच्चों को दो पाँच रुपए देकर मंगवा लिया करती थी जो बाज़ार में ढाबों, दुकानों और ठेलियों पर काम किया करते थे।
ठीक पाँच महीने बाद जुम्मे के दिन बकरी भी आ गई और उसने बकरा ही दिया, काले रंग का। उस पर जगह जगह सफ़ेद रंग के चित्तीदार धब्बे थे। अपने माँ की तरह नुकीले कान और माथे पर सफ़ेद निशान। अकेला होने के कारण वो काफ़ी मजबूत और स्वस्थ था। अम्मी उसे देखकर बहुत खुश हुई थी। होने के पाँच मिनट बाद ही उसने चलना शुरू कर दिया था। अम्मी ने हाथ के नाखूनों से उसके खुरों को चूट दिया था ताकि बड़े होने पर वो लंबे और बेतरतीब न निकल आए। साथ ही उन्होंने उसका नाम भी रख दिया था, क़ुर्बान। अब वो दो महीने के हो गए थे, इसलिए अम्मी ने उन्हें घर में बांधने की बजाय बैठक के आगे बनी एक छोटी सी कोठरी में, जिसे हम लोग दुकान कहते थे, बांधना शुरू कर दिया। वो उन्हें सारा दिन खुला रखती, रात को ईशा की नमाज के बहुत बाद में जाकर उन्हें बांधती, फिर सुबह फजर की नमाज के वक्त खोल देती। दुकान का दरवाज़ा बाहर सड़क पर खुलता था, इसलिए जब सुबह में हम में से कोई एक उन्हें जाकर खोलता तो दरवाज़ा खुलते ही क़ुर्बान सड़क पर एक लंबी दौड़ लगा देता। वो उछलता कूदता दूर नहर तक जाता और फिर वापस आकर अपनी माँ की पिछली टांगों के बीच घुस जाता। दूध पीते वक्त वो अपनी छोटी सी पूंछ को हाई स्पीड से चलते पंखे की तरह फर-फर हिलाता रहता। बकरी के थनों में इतना दूध होता था कि पीते पीते उसके मुंह के दोनों ओर से सफ़ेद झाग निकलने लगते और फिर जब उसका पेट भर जाता तो वो छिंकता धसकता इधर उधर गर्दन हिलाने लगता। नमाज़ पढ़कर अपने घरों को जाते लोग जब उसको दूध पीते हुए पूंछ हिलाते देखते तो वो हंसने लगते। हम भी उनसे मजाक में कहते, आ जाओ ताऊ जी, हवा खा लो। स्कूल से आने के बाद शाम को हम दोनों भाई उसे और उसकी माँ को चराने ले जाया करते थे। कभी नहर पर तो कभी बाग में, कभी सड़क के इस तरफ तो कभी नहर के उस तरफ। जहाँ वो चरता तो कुछ नहीं था, बस सारा वक्त हमारे पीछे भागता रहता। कभी हमारे टक्करें मारता तो कभी हमारे पास आकर बैठ जाता। फिर मुंह के इशारे से हमें पीठ पर खुजाने को कहता। उसकी माँ की तरह उसके भी सींग नहीं निकले थे। अम्मी की जबान में वो मुंडा बकरा था। क़ुर्बान अम्मी से कुछ ज़्यादा ही हिल गया था। वो सारा दिन उनके पीछे पीछे घूमता रहता। अगर वो बाहर तो बाहर और घर के अंदर होती तो वो अंदर। और जब वो नमाज़ पढ़ती तो वो उनके मुसल्ले के सामने जाकर बैठ जाता। फिर जब वो नमाज़ ख़त्म करके मुसल्ला उठाकर उसे अंदर रखने जाती तो वो भी उनके पीछे पीछे अंदर चला जाता, जहाँ वो उसे कभी मुट्ठी भर गेहूँ, कभी मक्का तो कभी चने खाने को दे दिया करती थी। ये उसका रोज़ का काम था। हालांकि वो हमेशा अंदर कमरे में नहीं जाता था। बिजली के चले जाने पर जब कमरे में अंधेरा होता तो वो दरवाज़े पर ही रुक जाता और अम्मी के आने का इंतज़ार करता। जब किसी दिन वो वहाँ नहीं आता तो अम्मी बाहर गली के दरवाज़े पर खड़ी होकर कहती, आजा रे क़ुर्बान, ले किटू किटू। और वो जहाँ कहीं भी होता आवाज़ सुनते ही फ़ौरन चला आता।
कुछ ही महीनों में वो काफ़ी बड़ा हो गया था, भारी और बलशाली भी। एक बार अब्बू जी उसे नहर पर घुमाने ले गए थे। वापसी में आते वक्त पता नहीं उसे क्या सूझा कि एकाएक दौड़ पड़ा। उसका रस्सा हाथ में पकड़े अब्बू जी उसे पूरी जान लगाकर रोकने की कोशिश करते रहे, लेकिन वो रुका नहीं। उन्हें भी अपने साथ खींचता चला गया। जब उनसे उसके साथ नहीं भागा गया और उसका रस्सा उनके हाथ से फिसलता चला गया तो उन्होंने उसे छोड़ दिया। छूटते ही वो इतनी तेज़ भागा कि घर आकर ही रुका। उसके पीछे पीछे हाँफते हुए अब्बू जी आए और फिर उन्होंने कहा, इसमें तो मेरे से भी ज़्यादा जान है, साला बहुत तेज़ भागता है, आज इसने मुझे गिरा ही दिया होता। माशा अल्लाह, तुम्हारा बकरा बहुत अच्छा हो गया है तंजीला, उन्होंने अम्मी से कहा। अम्मी उस वक्त नमाज़ पढ़ने के बाद मुसल्ले पर बैठी हुई उंगलियों के पोरों पर तस्बीह पढ़ रही थीं। क़ुर्बान उनके बगल में ही आ खड़ा हुआ था। अब्बू जी की बात सुनकर उन्होंने मुस्कुराते हुए अपने दोनों हाथ उसकी गर्दन में डाल दिए और उसके लाड़ करते हुए कहा, हैं, आज तू इन्हें गिरा देता क़ुर्बान। और फिर उसके मुंह पर अपनी नाक रगड़ते हुए कहा, मेरा सोना बच्चा। रमज़ान के दिनों में वो और भी ठाड़ा मतलब मोटा हो गया था। उन दोनों दौड़ना तो दूर, जीने पर चढ़ते हुए भी वो हाँफने लगता था। एक एक पैड़ी पर बड़े आराम से और सुस्ता सुस्ता कर चढ़ता। रमज़ान का महीना था, ईद आने वाली थी और फिर उसके बाद बकरा ईद। इसलिए शहर में उन दिनों चोरों का बड़ा शोर मचा हुआ था। पठानकोट में तो एक ही रात में कई घरों से बकरे चोरी हो गए थे। खुद हमारे मोहल्ले में भी दिन में ही एक बकरी चोरी हो गई थी। इसलिए अम्मी ने अब उसे घर में ही बांधना शुरू कर दिया था, वो भी अपनी चारपाई के पाए से। तो भी उन्हें सुकून नहीं था। वो रात को कई दफ़ा उठकर उसे देखती और उसके पीठ पर हाथ फेरती थी। ईद से दो दिन पहले जब आसमान पर कोहरे के बजाय सूरज चमका था और तेज़ धूप निकल आई थी तो अम्मी ने उसे नहला दिया था। फिर अगले दिन शाम को जब उन्होंने अपने हाथों पर मेहंदी लगाई तो उसके पेट के सफ़ेद हिस्से पर भी मेहंदी से चांद तारा बना दिया था। ईद वाले दिन भी जब तेज़ धूप निकली थी तो उन्होंने उसे फिर नहला दिया था। इस बार नहाने से उसके हरे रंग की मेहंदी छूट गई थी और उसके नीचे से लाल रंग का चांद तारा निकल आया था। नहलाने के बाद अम्मी ने एक पुराने शॉल से उसे पोंछ दिया था और अपने साथ ऊपर धूप में ले गई थी, जहाँ वो सीर मतलब सेवैयाँ बना रही थीं। वहाँ उन्होंने उसे पिसी हुई मक्का और भुने हुए चने खाने के लिए दिए। फिर वो सारा दिन छत पर ही बैठा रहा था।
दिन गुजरते गए और फिर बकरा ईद का चांद भी दिख गया। अम्मी क़ुर्बान का और भी ज़्यादा ख्याल करने लगी थी। वो भी अब रात दिन उन्हीं के इर्द गिर्द मंडराता रहता, चाहे वो उसे कुछ खाने के लिए दें या ना दें। चांद वाले दिन हम दोनों भाई बड़े खुश थे। शाम को मगरिब के बाद जब चांद दिख गया तो मोहल्ले के बाकी बच्चों के साथ हमने पूरे मोहल्ले में घर घर जाकर लोगों को सलाम किया था और उनको ईद की मुबारकबाद दी थी। मोहल्ले में खासी चहल पहल थी और हर कोई कुर्बानी के बारे में बातचीत कर रहा था। जब लोग हमसे पूछते, तुम किसकी कुर्बानी करोगे? तो हम बड़े शान से जवाब देते, हम तो बकरे की कुर्बानी करेंगे, आपने वो हमारा कुर्बान देखा है ना, उसी की। इस शान के पीछे भी एक राज था। कुर्बानी के जानवर से आपकी आर्थिक हैसियत का पता चलता है। वो समाज में आपके रुतबे और रसूख को प्रदर्शित करती है। जो लोग बकरे की कुर्बानी देते हैं वो ज़्यादा अमीर कहलाते हैं और समाज में उनका रुतबा भी बढ़ता है। हमारा जवाब सुनकर वो कहते, माशा अल्लाह, माशा अल्लाह, तुम्हारा बकरा तो बहुत ठाड़ा है, उसमें तो खूब गोश्त निकलेगा, हमें भी खिलाओगे ना या नहीं? हाँ हाँ, क्यों नहीं, आप तो हमारे पड़ोसी हैं, आपका हक तो पहले बनता है। घर से बाहर जितनी चहल पहल और खुशी थी, घर के अंदर उतनी ही खामोशी और उदासी थी। अब्बू जी मस्जिद गए थे और अम्मी अंदर कमरे में पलंग पर बैठी हुई थी। कुर्बान उनके पैरों के पास बैठा हुआ था, वो गुमसुम था। उसने पिछले दो दिनों में लगभग ना के बराबर ही खाया था, बल्कि कुछ खाया ही नहीं था, अम्मी के हाथ से भी नहीं। अल सुबह उठकर हम दोनों भाई अब्बू जी के साथ मस्जिद में नमाज़ पढ़ने गए। मस्जिद जहाँ और दिन अंदर के हिस्से को छोड़कर पूरी खाली पड़ी रहती थी, वहीं आज वो ऊपर से नीचे तक और अंदर से लेकर बाहर तक नमाज़ पढ़ने वालों से ठसाठस भरी हुई थी। मस्जिद से आकर हम लोग तैयार हुए और ईदगाह चले गए। वहाँ से आने पर देखा तो पूरे मोहल्ले में गेंदे के फूलों का माला पहने कुर्बानी के जानवरों और उन्हें घेर कर चलते हिस्सेदार। यहाँ आपको बता दूँ, बकरे को छोड़कर हर बड़े जानवर में सात हिस्सेदार होते हैं। टोपी पहने लोगों की बहार थी, उनके सिवा वहाँ कुछ और दिखाई ही नहीं दे रहा था। हमने भी कुर्बान को अच्छी तरह तैयार किया हुआ था। उसके गले में गेंदे और गुलाब के फूलों की माला पहनाई हुई थी। उसके माथे पर मेहंदी से चांद तारा बना हुआ था। वो बहुत अच्छा लग रहा था, पर बहुत उदास भी। अब्बू जी जब उसे कुर्बानी के लिए ले जाने लगे तो बहनें रोने लगी थीं और अम्मी तो अंदर वाले कमरे से बाहर ही नहीं निकली। उन्होंने मुझसे कहा, चलो इसे करवाना नहीं है क्या? आप जाएं, मैं नहीं जाऊंगा, मुझे तो डर लगता है। यह कहकर मैं अंदर चला गया था। फिर उन्होंने तौहीद, जो छोटे के कारण भी बड़े सख्त दिल का था, से कहा, चल भाई, जब वो नहीं जा रहा तो तू चल।
तौहीद ने अब्बू जी के कहते ही कुर्बान की रस्सी पकड़ ली और उसे कुर्बानी के लिए लेकर चल दिया। लेकिन तभी मुझसे छोटी बहन आई और वो कुर्बान के गले लगकर रोने लगी। उसने अब्बू जी से कहा, अब्बू जी रहने दो, आप इसे ना ले जाओ, हमें इसकी कुर्बानी नहीं देनी, आप किसी और की कुर्बानी दे दें। नहीं बेटा, हमने इसे बोल रखा इसकी पैदाइश से भी पहले, और अल्लाह ने हमें कुर्बानी के लिए ही दिया। अब अगर हम पीछे हट गए तो अल्लाह नाराज़ हो जाएगा। अल्लाह इसकी कुर्बानी से कैसे खुश होगा अब्बू जी? वो तो अपने हर एक बंदों से सात माओ से भी ज़्यादा प्यार करता है। फिर ये तो बेचारा बेज़ुबान जानवर है, उसे इसकी कुर्बानी से क्या खुशी मिलेगी? मुझे नहीं पता बेटा, लेकिन ये अल्लाह का हुक्म है, अब तुम अंदर जाओ। वो अंदर आ गई और अम्मी के गले लगकर रोने लगी। साथ ही वो कह रही थी, अम्मी अब्बू जी कुर्बान को ले जा रहे हैं, आप उन्हें रोकती क्यों नहीं? वो उसकी कुर्बानी दे देंगे, फिर हम उसे कभी नहीं देख पाएंगे। लेकिन अम्मी ने उसकी किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो सारा वक्त खामोश बैठी रहीं। अब्बू जी और तौहीद के जाने के बाद मैं भी उनके पीछे पीछे कुर्बानी वाली जगह पर चला गया था, पर अब्बू जी वहाँ नहीं थे। बस तौहीद और मोहल्ले के चार पांच जवान लड़कों ने कुर्बान को ज़मीन पर लिटा कर उसे पकड़ा हुआ था। कसाई उसे कुर्बान करने के लिए अपनी छुरियाँ तेज कर रहा था। फिर जब उसने बिस्मिल्लाह पढ़कर उसकी गर्दन पर छुरी चलाई तो मैंने अपना मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। मैंने देखा कि अब्बू जी दरवाजे के पीछे छुपे हुए गमगीन खड़े थे और जब उन्होंने दर्द से कराहते हुए कुर्बान की आवाज़ें सुनी तो उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। ये पहली और शायद आखिरी बार था जब मैंने अपने बाप को रोते हुए देखा था। एक लोहे के बहुत बड़े टब में भरकर उसका गोश्त घर आया था, लेकिन हम में से किसी ने भी उसका गोश्त चखा तक नहीं। अम्मी ने सारा का सारा मोहल्ले और रिश्तेदारों में बंटवा दिया था। काम ख़त्म करने के बाद शाम को वो चारपाई पर लेट गई थी, पर रात को उन्हें तेज़ बुखार हो गया था। बुखार की हालत में ही वो बार बार अपनी चारपाई के नीचे झांकती और कहती, कुर्बान कहाँ चला गया? वो तो यहाँ है ही नहीं, देखना तो ज़रा, कहीं ऊपर तो नहीं चला गया। फिर जब वो नमाज़ पढ़ती और सलाम फेरने के बाद कुर्बान को अपने पास ना पाती तो कहती, कुर्बान तो आज आया ही नहीं, देखियो कहीं बाहर तो नहीं बैठा है कहीं। इसके बाद वो उठकर खुद ही बाहर गली के दरवाजे पर आ खड़ी होती और कहती, आजा रे कुर्बान, ले किटू किटू। पर कुर्बान नहीं आता था, वो तो अल्लाह के पास चला गया था उनको खुश करने। अम्मी को जब इस बात का एहसास होता तो अपने मुंह पर दुपट्टा डालकर सुबक सुबक कर रोने लगती और कहती, आजा रे कुर्बान, ले किटू किटू। इसके बाद अम्मी ने फिर कभी कोई बकरी नहीं पाली, जो थी उसे भी बेच दिया।
अभी आप सुन रहे थे शहादत खान की लिखी हुई कहानी कुर्बान, एक मर्म को छू जाने वाली कहानी। आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। खुश रहें, आबाद रहें।